दे रहे थे, फोर एट्टी फोर आई जो एट लाख दे रहे थे, फोर्टी लाख हाईएस्ट पैकेज था दो हज़ार उन्नीस में। उसके बाद do everyone get placement? No, listen carefully very why, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए गाइस, किसी भी यूनिवर्सिटी में, प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जाइए तो दो तरह के पूल होते हैं। एक बच्चे होते हैं जो होते हैं कि प्लेसमेंट के लिए एलिजिबल है, दूसरा पूल होता है जो बच्चे प्लेसमेंट के लिए एलिजिबल ही नहीं है। तो यहाँ पे भी वही पूल है। जब कोई भी यूनिवर्सिटी आपको कहती है ना हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट, तो मतलब वो उन बच्चों की बात कर रही है जो प्लेसमेंट के लिए एलिजिबल है। जो एलिजिबल ही नहीं है ना, उनका कोई रोल ही नहीं है, उनको तो निकाल दिया। जैसे कि एक हज़ार बच्चे हैं, ठीक है, तो एक हज़ार में से साढ़े सात सौ बच्चा ऐसा है जो एलिजिबल है, या आठ सौ बच्चा ऐसा है जो प्लेसमेंट के लिए एलिजिबल है। तो ये कैलकुलेट करेंगे कि आठ सौ के आठ सौ बच्चे प्लेस हुए कि नहीं। ये जो दो सौ बच्चे थे ना जो एलिजिबल हो ही नहीं पाए, उनको कैलकुलेट ही नहीं करते हैं। तो ये आठ सौ बच्चे जो एलिजिबल थे उनमें से आप सपोज करिए कि सात सौ बच्चे हैं वो प्लेस हो जाते हैं, क्योंकि मास रिक्रूटर आती हैं वो एक साथ दो सौ, दो सौ, तीन सौ बच्चे, जैसे कैपजेमिनी आई, कॉग्निजेंट आई, विप्रो आई, तो एक साथ सौ, डेढ़ सौ ऐसे बच्चे हायर कर लेते हैं। उसके बाद फिर इनका आगे आगे का प्रोसीजर चलता है। वो सब भी अगर आपको जानना है तो मेरे चैनल पे अदर वीडियोज़ हैं जिसमें कि मैं ये सब बातें भी बता रहा हूँ, तो उस वीडियो को जाके देख लीजिए, इसमें नहीं डिस्कस करूँगा। तो अभी अब बात आता है कि प्लेसमेंट का क्राइटेरिया क्या है। प्लेसमेंट का क्राइटेरिया है कि पहले तो आपको टेंथ, आपके टेंथ और ट्वेल्थ में सिक्सटी परसेंट अबव होने चाहिए, ठीक है। वो कंपनीज पे डिपेंड करता है कि वो कई कंपनीज आती हैं वो कहते हैं कि हमको सेवेंटी परसेंट चाहिए, तो सिक्सटी परसेंट वाले भी प्लेसमेंट से बाहर हो जाते हैं, मतलब उस कंपनी के लिए। लेकिन जो मिनिमम है, जो मिनिमम आपके होने ही चाहिए वो आपके टेंथ और ट्वेल्थ में सिक्सटी परसेंट, उसके बाद आपकी जो सी जी पी ए, मतलब जो आप कर रहे हैं उसमें भी आपकी सिक्स सी जी पी ए होनी चाहिए। तो मतलब सिक्सटी परसेंट थ्रू आउट आपका होगा तो आप एक मतलब कि प्लेसमेंट वाले एलिजिबिलिटी बाउल में आ जाएंगे। नहीं अगर आप इससे कम है ना तो आपको बाउल से ही बाहर निकाल देंगे, तो मतलब आप एलिजिबल ही नहीं है तो बाहर, तो एलिजिबल हैं तो आप एक बाउल में आ गए। तो उसके बाद आपको आपकी जो क्या बोलते हैं इसमें, इसके हिसाब से जो जो आपके नंबर होंगे उसके हिसाब से आपको कंपनीज आएंगी कि इस कंपनी में जिस जिसके सत्तर परसेंट है तो ये फॉर्म फिल करो, उसके ये है, उनमें से मैक्सिमम बच्चों की प्लेसमेंट हो जाएगी। आगे जाते हैं कि फिर प्लेसमेंट के बारे में बता दिया सारा, प्लेसमेंट का कोई ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, प्लेसमेंट का क्राइटेरिया बता दिया, एलिजिबिलिटी बता दिया ना। तो अगले पॉइंट पे आते हैं कोर्सेज ऑफर। कौन कौन से कोर्सेज हैं यहाँ पे, under graduate, post graduate, PhD program. तो क्या करना है, दोबारा वेबसाइट पे जाइए, यहाँ पे लिखा हुआ है अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स, तो आप देख सकते हैं ये सारे इनके इंजीनियरिंग प्रोग्राम है, बिजनेस अकाउंटेंट, डिज़ाइन, अप्लाइड। यहाँ पे ज़्यादा कोर्सेज नहीं है क्योंकि अभी यूनिवर्सिटी नहीं है, लेकिन जो आपको चाहिए वो मिल ही जाएगा। कंप्यूटर साइंस अवेलेबल है, ठीक है। उसके बाद आपको इलेक्ट्रॉनिक्स सारे इंजीनियरिंग के, अप्लाइड के, सिविल, सब कुछ अवेलेबल है, B S C, B B available है ना। उसके बाद आप पोस्ट ग्रेजुएट में जाएंगे तो आपको ये कोर्सेज अवेलेबल है, देख पा रहे हैं अपनी स्क्रीन पे। उसके बाद आप ग्लोबल प्रोग्राम्स पे जाएंगे, पीएचडी प्रोग्राम्स पे जाएंगे, रिसर्च पे जाएंगे, तो आपको सब कुछ देखने को मिल गया ना। ये सारे मैंने आपको बता दिए, स्क्रीनशॉट भी अप्लाई कर दिए, जैसे ये रहा अंडर ग्रेजुएट के प्रोग्राम्स, ये अवेलेबल हैं। उसके बाद जाएंगे पोस्ट ग्रेजुएट के, पीएचडी के प्रोग्राम्स। तो अब आती है एडमिशन की एलिजिबिलिटी। एडमिशन एलिजिबिलिटी से मैंने आपको पहले ही बता दी थी वो कितनी होती है, वो मैक्सिमम होती है सिक्सटी परसेंट अगर आपके हैं टेंथ और ट्वेल्थ में तो आपकी एडमिशन ईजिली हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। How to apply और फीस स्ट्रक्चर, ये मैंने यहाँ पे जैसे यहाँ पे एक आपको दिखाया है ये क्या बोलते हैं chitkara university की ये पीडीएफ है। आप ये लिंक को अगर क्लिक करेंगे तो आपको एक पीडीएफ मिल जाएगी जिसमें आपको how to apply, fees structure सब कुछ मिल जाएगा। ये पीडीएफ आपको कहाँ पे मिलेगी मैं दिखा देता हूँ। जैसे आप यहाँ पे गए, यहाँ पे एडमिशन पे क्लिक करिए। जैसे ही आप एडमिशन पे क्लिक करेंगे तो एक पेज पे पहुँच जाएंगे, ये वाला पेज। तो जैसे ही यहाँ पे आप नीचे आएंगे, ये आपको मिल गया। यहाँ पे आप अपना डाल देंगे तो आपको ये कनेक्ट कर लेंगे। आपको क्या करनी है, इंजीनियरिंग करनी है। इंजीनियरिंग पे क्लिक क्लिक करेंगे तो ये आपको ये इन्होंने जैसे मैंने बताया था ये वाला आपको फैक्ट दिखाया ही था, ये आपको बता दिया उसके बारे में कौन सी इंजीनियरिंग करनी है, मुझे कंप्यूटर साइंस करनी है। तो ऐसे ही आप क्लिक करेंगे कंप्यूटर साइंस पे, नीचे आ गए, यहाँ पे अपना नाम नंबर डालिए और इनको सेंड कर दीजिए, है ना। तो जैसे आपने ये सारा पढ़ लिया, कैंपस रिक्रूटमेंट कंपनी, इन्होंने सारे हाईलाइट दे दिए, ठीक है। आपको आपका करिकुलम बता दिया, इन्होंने फ़ीस बता दी आपको, एलिजिबिलिटी आपके सिक्सटी परसेंट होनी चाहिए, ठीक है। ट्वेल्थ में जैसे मैंने आपको बताया था, पर सेमेस्टर आपकी फ़ीस कितनी है, एट्टी टू थाउजेंड, ई आर पी आपसे लेंगे टेन थाउजेंड, और ये जो टेन थाउजेंड फीस है ये सिर्फ एडमिशन के टाइम पे ली जाएगी। तो मतलब आपकी eighty two thousand पर सेमेस्टर फीस है, जो कि मैं अगर अगर दूसरी यूनिवर्सिटी से कंपेयर करूं तो सबसे कम फीस आपको यहाँ पे लगेगी। तो गाइस मेरा सिंपल सा पॉइंट है, यूनिवर्सिटी वो चूज़ करिए जो आपके लिए, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं चूज़ करने के लिए, वो मैं अलग वीडियो में बताऊंगा, लेकिन इसमें मैं बता रहा हूँ कि एट्टी टू थाउजेंड आपकी फ़ीस है, तो आप यूनिवर्सिटी वही चूज़ करिए जहाँ पे आपको फ़ीस भी कम लग रही हो, फैसिलिटीज़ ज़्यादा मिल रही हो। तो दूसरी प्राइवेट यूनिवर्सिटी से अगर आप कंपेयर करेंगे यहाँ की फ़ीस तो एट्टी टू थाउजेंड है, दूसरी जगह पे one lakh twenty thousand, ninety thousand, ninety five thousand ऐसे मिलेगी। तो यहाँ पे सबसे कम कंप्यूटर साइंस की फ़ीस है, दूसरी कोर्सेज में भी कम फीसेज होंगी एट्टी टू थाउजेंड में। बाकी सारे फैक्टर्स में एक और वीडियो होगी जो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, आपको वहाँ पता लग जाएगा how to select a college, वो वीडियो बनाऊंगा, उसका वीडियो का टाइटल होगा how to select a college, ठीक है। तो एट्टी टू थाउजेंड आपकी फ़ीस है। यहाँ पे जैसे ही आप करेंगे एलिजिबिलिटी एंड फी पे क्लिक करेंगे तो आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी, जो मैंने आपको पीडीएफ का लिंक दिखाया था ना, इसमें सब कुछ लिखा हुआ है कि आपका चार साल का कोर्स है, एट्टी टू थाउजेंड है, ई आर पी आपकी फ़ीस है, सब कुछ लिखा हुआ है कि कैसे क्या करना है। इस पीडीएफ में आपको सब कुछ मिल जाएगा। ये बात थोड़ी अच्छी लगी मुझे, यहाँ पे सब कुछ अवेलेबल है। तो जैसे ही आप करेंगे अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे तो फॉर्म आ गया। यहाँ पे अपना क्रिएट अकाउंट करें, यहाँ पे आप अपना सब कुछ डिटेल डाल के, सारे डॉक्यूमेंट डाल के कर सकते हैं, फिर आपकी हो जाएगी एडमिशन। कोई बड़ी बात नहीं है, है ना, कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट एडमिशन है, कोई इसमें कोई ज़्यादा नहीं है, आपके सारे डॉक्यूमेंट सही हैं, सही आपको कॉल आ जाएगा, आपके साथ यूनिवर्सिटी के जो एडमिशन सेल वाले लोग हैं वो कनेक्ट हो जाएंगे और आपको एडमिशन दे देंगे, है ना, कोई बड़ी दिक्कत नहीं है। एडमिशन बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। तो ये पीडीएफ भी आप देख लें, जैसे मैंने आपको बताया था, आप भी पीडीएफ ब्राउज़ कर लें, how to apply, ये सब उसमें सब कुछ लिखा हुआ है ना, तो आप देख सकते हैं। वैसे तो अबाउट अस में जाएंगे तो आपको इसकी इनकी ओवरव्यू मिल जाएगा, इंस्टीट्यूशन, इसमें आपको बताया था एडमिशन पे क्लिक करके कर लेंगे। तो ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर कर दिया। अगर आप इन लिंक्स पे जाएंगे तो आपको सीधी डायरेक्ट पी डी एफ्स मिल जाएंगी। तो अब आते हैं कि ऑनलाइन जो रिव्यूज़ हैं, ऑनलाइन रिव्यूज़ मैं डिस्कस नहीं करूँगा, मैंने ये सारा कुछ पढ़ा था। इसमें सिर्फ बच्चों को क्या दिक्कत है, कई बच्चे जो प्लेसमेंट पूल से ही बाहर हैं वो नेगेटिव रिव्यू लिखेंगे क्योंकि उनको प्लेसमेंट नहीं मिली, लेकिन उसमें गलती किसकी है, उनकी है। कि वो जैसे टेंथ और ट्वेल्थ में उनके सिक्सटी परसेंट थे या सेवेंटी परसेंट थे, लेकिन जब वो कैंपस में आए तो उन्होंने पढ़ना ही छोड़ दिया। उनकी सी जी पी कितनी आई, फाइव पॉइंट फाइव, बैकलॉग्स आ रही हैं, रिपेयर आ रही है, और वो प्लेसमेंट के लिए एलिजिबल ही नहीं हुए तो वो नेगेटिव रिव्यू लिख देते हैं कि अच्छी प्लेसमेंट नहीं है, ठीक है। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करूँ, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है लेकिन कैंपस छोटा है, अभी नया है, तो ज़्यादा अगर आप दूसरी यूनिवर्सिटी से कंपेयर करेंगे तो उतना सही नहीं होगा। अटेंडेंस कंपलसरी है 75%, किसी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जाइए वो कंपलसरी है, लेकिन बच्चों ने उसके बारे में नेगेटिव रिव्यू लिख रखा ना, जैसे यहाँ पे रेड वाला मैंने मार्क किया, do not choose Chitkara, it won't worth your time and money, poor placement, dispute. तो ये ऐसे वो बच्चे होते हैं जो प्लेसमेंट पूल से ही बाहर हो जाते हैं, तो नेगेटिव लिख देते हैं। जो ये मैंने ब्लैक में मार्क किए हुए हैं ये सारे पॉजिटिव रिव्यूज़ अगर आप पढ़ेंगे, जैसे क्राउड, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत डिटेल में, तो आप पॉज करके वीडियो को खुद पढ़ सकते हैं, सारे रिव्यूज़ आपको पता लग जाएगा। हाईएस्ट सैलरी पैकेज, स्ट्रिक्ट कितनी है ना, क्या शेड्यूल होगा आपका, इसमें सब कुछ मेंशन है इन रिव्यूज़ में। बहुत ज़्यादा रिसर्च के बाद मैंने देखा है। दोबारा जाएंगे, जितने भी मैंने रेड में मेंशन किए ना वो सारे इनके क्या बोलते हैं नेगेटिव रिव्यूज़ हैं, जो ब्लैक में है वो सारे पॉजिटिव रिव्यूज़ हैं ना। तो इन्होंने सब कुछ डिस्कस किया है। तो टीचिंग स्टाफ यार अगर आप किसी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जाइए ना तो वहाँ बेकार ही होगा, लेकिन अगर आप यहाँ पे मतलब कंपेयर करेंगे तो एक यूनिवर्सिटी है जैसे वहाँ पे 6000 टीचर है, तो हो सकता है कि आपको जो टीचर्स आए उनमें से 5 अच्छे, एक, एक बुरा, 2 अच्छे, 3 बुरे, ऐसे मतलब कि ऐसे ऐसे वेरी करता रहता है। तो यहाँ पे टीचर्स कम है तो हो सकता है कि आपको जितने टीचर्स मिले सारे ही ख़राब मिल जाएं, सारे अच्छे मिल जाएं, तो ये आपकी किस्मत पे डिपेंड है कि आपको कौन सा टीचर आ रहा है। लेकिन यहाँ पे स्टाफ कम है तो एक ही टीचर आपको हर सेमेस्टर में रिपीट हो जाएगा, कभी वो कोई सब्जेक्ट पाएगा, कभी कोई सब्जेक्ट पाएगा, और उनके पास एक्सपीरियंस भी 1-2 साल का ही होगा सब टीचर, क्योंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटी में सभी मैक्सिमम टीचर यंग ही होते हैं ना, क्योंकि वो जैसे होते हैं जैसे अब जैसे उसी यूनिवर्सिटी में पढ़े और 1-2 साल बाद वहीं पे जैसे एम टेक कंप्लीट करी, पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट करी, वहीं पे जॉब मिल गई, वहीं पे पढ़ा रहे हैं ना, तो ऐसा चलता है। तो लोकल टीचर्स होंगे सारे, दूसरी जगह से नहीं होंगे, कम स्टाफ है तो टीचर्स रिपीट होते रहेंगे। तो ये थोड़ी बहुत दिक्कत है जो मैंने यहाँ सारी पढ़ी थी और मेरे को लगी, लेकिन इसमें कोई बुरी मतलब बुरा नहीं है यार, ऐसा ही होता है किसी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में आए तो हर, हर जगह ऐसा ही होगा। आपको और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको कंपेयर करनी चाहिए, जो मेरी अदर कंपैरिजन वीडियोज़ में मैं बनाऊंगा, जिसमें कि मैं चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी को इससे एलपीयू से, chitkara से सबको कंपेयर करूंगा, तो उन वीडियोज़ में आपको ज़्यादा डिटेल में पता लगेगा कि हमको क्या-क्या पॉइंट्स कंपेयर करने चाहिए ना। तो यहाँ पे वो डिस्कस नहीं करूँगा। तो अभी आगे जाते हैं, ये सारे आप खुद ही पॉज करके पढ़ सकते हैं। मैंने इनके नीचे लिंक्स भी दे दिए हैं, जैसे कि कहाँ से मैंने पढ़े थे, ठीक है। बहुत ज़्यादा पढ़ने के बाद कम से कम मैंने 500 से 600 रिव्यूज़ पढ़े, उसके बाद उनमें से जो जो मेरे को अच्छे लगे, जो मतलब आपको दिखाने चाहिए थे, वो मैंने यहाँ पे उठा के डाले हैं, पॉजिटिव नेगेटिव जो थे। तो आप देख सकते हैं ना, जो जो बच्चों के रिव्यूज़ थे, ये सही भी हो सकते हैं, गलत भी हो सकते हैं, लेकिन जो मेरा एक्सपीरियंस है मैं बता रहा हूँ कि अगर आप में दम है ना तो आप किसी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जाइए, आपको एडमिशन मिल जाएगी। क्यों? क्योंकि मेन काम क्या है, प्लेसमेंट होनी चाहिए। प्लेसमेंट तब होगी जब आप अच्छे से पढ़ रहे हैं। अगर आपकी सी जी पी ए टेंथ ट्वेल्थ के मार्क्स अच्छे हैं, आपको अच्छी नॉलेज है, तो ये कंपनियाँ तो ला के दे रही है ना प्राइवेट यूनिवर्सिटी, आपको कंपनी में कंपनी का टेस्ट देने का तो मौका दे रही है। तो अगर आप में दम है तो प्लेसमेंट हो जाएगी।
यूनिवर्सिटी का रोल सिर्फ इतना होता है कि आपको कंपनी ला के देना, कंपनी का टेस्ट chitkara ला के दे रही है तो हो रहा है, लेकिन प्लेसमेंट का रिकॉर्ड कुछ ज़्यादा यहाँ पे मेंशन नहीं है तो ज़्यादा कुछ कह भी नहीं सकते, रिव्यूज़ भी शायद सच हो सकते हैं, तो देख सकते हैं आप अपने हिसाब से। लेकिन ये बात है कि 550 कंपनियाँ लिखी हैं तो वो पक्का ही होंगी, 550 आपको मौके मिलेंगे एडमिशन मतलब कि प्लेसमेंट क्रैक करने के लिए, अगर आप एलिजिबल हैं, एलिजिबल है प्लेसमेंट के लिए तब। तो अब आते हैं कि आप वर्चुअल कैंपस टूर करते हैं फटाफट। तो वर्चुअल कैंपस टूर कैसे करेंगे, यहाँ पे आएंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था ना, सबसे बड़ी इनकी है कि इन्होंने जो अपना एड्रेस और वो है ना ऑनलाइन वो गलत दिया हुआ है। जैसे आप देखेंगे ना, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये सारी फ़ोटोज़ वो दिखाएगा, ये असली कैंपस है, ये ऑफिस है। तो हमको कैसे पता लगेगा, जैसे फ़ोटोज़ यहाँ पे कुछ ज़्यादा अवेलेबल नहीं है ना, बच्चों ने डाल नहीं रखी, ये ऑल है, ऑल पे भी इनके पास क्या फ़ोटोज़ है, कुछ भी अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी एड्रेस भी गलत डाल रखा है ताकि जो लोग हैं वो कंफ्यूज हो जाएं। तो ये सबसे बड़ा आप ध्यान रखें, कहीं भी जाए ना तो ज़रूर क्लिक करें। अब इसका असली एड्रेस कैसे सर्च करेंगे, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल गया ना चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी राजपुरा पंजाब, ये है असली यूनिवर्सिटी। ये मेन, यहाँ पे जब आप मेन रोड पे जा रहे होंगे ना पटियाला, चंडीगढ़ से आपको पटियाला की तरफ जाना है तो आपको रास्ते पे नीलम हॉस्पिटल मिलेगा और यूनिवर्सिटी आपको रोड पे दिख जाएगी पुल के पास। ये आपका पुल है जो यहाँ पे दिख रहा है ना येलो वाला, ये मेन रोड है जो नेशनल हाईवे 7 है। इसके इधर वाली साइड नीलम हॉस्पिटल है, नीलम हॉस्पिटल के बिल्कुल सामने काफ़ी बड़ा हॉस्पिटल है, उसके बिल्कुल सामने chitkara university है। देख रहे हो ये सारा chitkara university है। तो जैसे ही आप जूम करेंगे तो आपको पता लग जाएगा 50 एकड़ का कैंपस है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो आप देख सकते हैं सब कुछ यहाँ पे मैंशन है। तो यहाँ पे ये आपकी मेन रोड, जैसे ही आप chitkara university रोड है ना, इसके अंदर एंटर करेंगे, यहाँ पे आपका मेन गेट है। तो यहाँ पे सेल्स और मार्केटिंग का डिपार्टमेंट है, मास कम्युनिकेशन, यहाँ पे न्यू गर्ल्स हॉस्पिटल है, हॉस्टल है, यहाँ पे अल्फा जोन है, अल्फा जोन chitkara पार्क, यहाँ पे कॉब्जर हॉस्पिटल है, Chitkara art of design, Chitkara college of education, ठीक है। यहाँ ये खाने पीने की जगह है, सरदार जी का ढाबा, ठीक है। उसके बाद ये गेट नंबर 4 है, बी डी ब्लॉक है, फार्मेसी का ब्लॉक है, बीटा जोन है, यहाँ पे मून हॉल है, ये ग्राउंड है आपका, ठीक है, बनाना शेफ खाने पीने की जगह। उसके बाद आप देख सकते हैं ये टक शॉप है जहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा, हेल्थ साइंसेज, ये आपका प्ले ग्राउंड है जो मैंने आपको फर्स्ट फोटो में भी दिखाया था। तो देख सकते हैं ये सारा आपने कैंपस टूर भी कर लिया। तो ये छोटा सा ही कैंपस है, इतना सा ही, कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं है। यहाँ पे छोटा लग रहा है लेकिन 50 एकड़ भी बहुत होते हैं, लेकिन दूसरी प्राइवेट यूनिवर्सिटी के कंपेयर में छोटा है। लेकिन अगर आप ज़्यादा सोशल नहीं है, आपको छोटी जगह में यहाँ पे पढ़ने का फ़ायदा क्या है, यहाँ पे पढ़ने का फ़ायदा ये है कि बच्चे कम है, कैंपस छोटा है, आपकी जान पहचान बहुत अच्छी हो जाएगी, सर्कल बहुत अच्छा हो जाएगा, अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ जाती हैं। जहाँ पे क्राउड बहुत ज़्यादा हो ना, वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ कम हो जाती हैं। क्योंकि जैसे आप किसी चीज़ के लिए ऑडिशन देने गए तो वहाँ पे 10,000 बच्चे खड़े हैं, जैसे आप एल पी यू में हैं, कहीं बड़ी यूनिवर्सिटी में, तो वहाँ पे बच्चा ही इतना है कि अगर आप किसी भी चीज़ के लिए ऑडिशन देने जाएंगे तो 1000 बच्चे से कम्पीट कर रहे हैं। यहाँ पे बच्चे ही कम है, कैंपस साइज छोटा है, तो आप कम्पीट कम बच्चों से कर रहे हैं, कम्पीट कम बच्चों से कर रहे हैं तो आपको चांसेस ज़्यादा मिलेंगे, अपॉर्चुनिटीज़, क्योंकि जो कुछ बड़ी यूनिवर्सिटी कर रही है वही सब ये भी करेंगे। तो यहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिल जाएगी। जैसे कि आपको किसी चीज़ में पार्टिसिपेट, डांस में, उसमें, तो आपको सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। यही आपको बड़ा, बहुत बड़ा अच्छा फ़ायदा मिलेगा। तो आप हो सके तो बहुत सारे फैक्टर्स कंपेयर करिए, मेरी कंपेयरिंग वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो मैंने आपको कैंपस टूर करा दिया, असली लोकेशन बता दी, जो जो पॉइंट्स थे, प्लेसमेंट बता दी, एडमिशन कैसे लेनी है सब बता दिया, कहाँ पे है, कैसे आपको चेक करना है, ठीक है। उसके बाद आपको देखना है, आप यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे सर्च करेंगे Chitkara university Rajpura to Chandigarh bus stand railway station, तो 30 से 35 किलोमीटर दूर है। अगर आप जैसे जैसे ही इस रोड पे आएंगे तो आपको बसेस मिल जाएंगी डायरेक्ट जाने के लिए, जो पटियाला से आती है चंडीगढ़ जाने के लिए। तो अगर आपको कहीं पे भी जाना है, चंडीगढ़ जाना है, कहीं पे जाना है, तो बाहर निकल रोड पे आना पड़ेगा, फिर वहाँ पे बसेस रुकेंगी, बसेस में आप चढ़ेंगे तो बस से आप जाएंगे। तो 30 से 35 मिनट का सफ़र है जो आपका यहाँ पे राजपुरा से चंडीगढ़ तक का सफ़र है बस स्टैंड का, वो आपको लगेंगे चालीस से चालीस से पैंतालीस मिनट लगेंगे। तो अगर आपको चंडीगढ़ जाना है तो आप ये इस बात का सब बातों का ध्यान रखिएगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। और चैनल को जितनी जल्दी सब्सक्राइब करेंगे उतनी जल्दी नई नई यूनिवर्सिटीज़ पे वीडियोज़ आएगी, कंपैरिजन आएंगे, उतनी अच्छा नया कंटेंट आएगा। और साथ ही साथ में नई नई और ऐसी टिप्स, प्लेसमेंट के लिए टिप्स, आप कहीं भी पढ़ रहे हो प्लेसमेंट के लिए टिप्स, आपको कॉलेज में क्या करना चाहिए, कैसे नहीं करना चाहिए, ठीक है, off campus in campus placement, जो जो गलतियां मैंने करी वो आप ना करें, ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपको पता लगती रहेंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।